उर्मिला शिरीष हमारे दौर की सर्वाधिक महत्वपूर्ण कथाकारों में से एक हैं। उन्होंने ढेरों कहानियाँ लिखीं और हर वर्ग द्वारा सराही गईं। आज सुनिए उनकी लिखी हुई कहानी गिरगिट, मेरी ज़ुबानी। मैं हूँ सीमा सिंह। आज मुझे दोपहर की बस पकड़नी ही थी। रात ग्यारह बजे तक भी मैं पहुँच गई तो बेटी खुश हो जाएगी। उसके जन्मदिन पर मेरा ना होना उसके लिए सबसे ज़्यादा उदासी भरा दिन था। रो रो कर उसने जता दिया था कि मुझे उसकी परवाह नहीं है। पिछले वर्ष मैं राजस्थान टूर पर थी और इस बार भी बाहर। जब उसकी दोस्त पूछेंगी तो वो क्या जवाब देगी? मैंने सुबह ही उसे आश्वस्त कर दिया था कि मैं हर हाल में पहुँच जाऊँगी। नौकरी पेशा माँ की मजबूरियाँ बच्चे कितना समझ पाते हैं। उनकी शिकायतें, उनकी बातें, उनकी नाराज़गी सब कही अनकही रह जाती हैं। यूँ तो हर घंटे बाद बस जाती है, मगर हर बार बस में सवारियों की दुर्दशा देखकर बाद की बस में जाने का निश्चय कर लेती है। मई का महीना, गरम तेज़ हवाएं, लग रहा था आसपास से आग बरस रही हो। ऊपर से इतनी भीड़, धक्का मुक्की के बीच मैं तो पल भर के लिए खड़ी नहीं हो सकती थी। बस स्टैंड पर खड़ी मैं एक के बाद एक बसों को जाते देख असहाय खड़ी थी। बसों का धुआं, भीड़ की धक्का मुक्की, पान, बीड़ी, सिगरेट की बदबू और कान फोड़ शोर। हर बस वाला इस फिराक में रहता कि कौन कितनी सवारियां लपके। अंदर जगह हो या ना हो, उन्हें तो सवारियों से मतलब। सवारियां लपको, सवारियां खींचो। अभियान में गाली गलौज से लेकर मारने पीटने की धमकी तक की नौबत आ जाती। ये अभियान यहीं ख़त्म नहीं होता, बल्कि कौन बस पहले सवारियों को गंतव्य तक पहुंचाएगी, इसमें भी कड़ी प्रतिस्पर्धा होती। वे कठोर होकर इस कार्य को अंजाम देते, भले ही सवारी अपने प्राणों की भीख मांगती रहे। आधा उत्साह तो मेरा वहीं ठंडा पड़ गया। इतनी गंदी भाषा, अश्लील हरकतें करने वाले कंडक्टरों की की बस में मैं कैसे जाऊंगी? पर उधर समय भी बीतता जा रहा था। मेरी आंखों के सामने बेटी का चेहरा ठहरा हुआ था। बरामदे में खड़ी प्रतीक्षारत बेटी की नम आंखें। आइए मैडम, सीट कहाँ है? बैठा लेंगे। खाली सीट होगी तभी तो बैठाओगे, खड़े होने तक को तो जगह नहीं है। आपको सीट देंगे ना? कंडक्टर ने मुस्कुराकर अदब के साथ कहा। मुझसे बात करते हुए वो चारों तरफ देखता हुआ अन्य सवारियों को आवाज़ देकर बुलाता जा रहा था। पीछे खड़ी बस में कोई सवारी न जा पाए, उसका सारा वाक चातुर्य इसी में लगा हुआ था।
चलें क्या? मैंने अपनी मित्र से पूछा। इतनी भीड़ में तो दम घुट जाएगा, मेरा तो वैसे भी जी मिचलाता है। मैडम आइए, इसके बाद कोई बस नहीं है तीन घंटे तक। क्यों सवारी तोड़ रहा है? पीछे खड़ी बस के कंडक्टर ने गाली देकर पूछा। अब धूप में खड़े रहना सहन नहीं हो रहा था। गरम तेज हवाओं में धूल भरी थी जो आंखों तथा बदन पर चिपक चुभ रही थी। मैं हिम्मत करके बस में घुस गई। अंदर देखा तिल धरने की जगह नहीं है। लोग एक दूसरे से ठसे खड़े थे और जरा सा झटका लगते ही एक दूसरे पर गिर जाते। किसी का हाथ फंसा या तो किसी की गर्दन। बच्चे बुरी तरह से रो रहे थे, महिलाएं बड़बड़ कर रही थीं और आदमी लोग ज़ोर ज़ोर से बोले जा रहे थे। कुल मिलाकर बोल सब रहे थे, पर शब्द किसी के भी समझ में नहीं आ रहे थे। ए राकेश, सामने की सीट से सामान उठा। जाइए मैडम, आप लोग वहाँ बैठ जाइए। ड्राइवर के केबिन में बनी सीट, उस पर हम दो जने कैसे आ सकते थे? ऊपर से हमारे बैग। मैं उससे कहना चाहती थी, पर मैंने देखा लोगों को तो इतनी सी भी जगह नसीब नहीं थी। इतने पर भी वो सवारियों को उसी अंदाज में बुला रहा था। इक्के दुक्के जो अंदर का नज़ारा नहीं देख सकते थे, उनको पकड़ कर ठूंसे जा रहा था। बस का समय हो चुका था, पर उसे समय से ज़्यादा संख्या की परवाह थी। समय तो बाद में कवर हो ही जाएगा। जैसे तैसे पाँव फंसाकर हम दोनों बैठ गए। सामने बैठा ड्राइवर, जिसकी शक्ल ही चालाकी, मजाकिया तथा लापरवाही से भरी दिख रही थी, शीशे में बार बार चेहरा देखकर बाल संवार रहा था। शीशे से ही वो बीच बीच में हम लोगों को देख लेता, फिर स्टाइल बनाता और फिर कंघी करता। बोनेट के कारण पाँव फैलाने में तकलीफ हो रही थी। तरह तरह की बदबुएं, खांसी, छींक, रोना, उफ, हाय गर्मी से बेहाल हो रहे लोगों की आवाज़ें सुनाई दे रही थीं। कब तक चलेगी? बस पाँच मिनट। कोई तो नियम कानून होगा कि कितनी सवारियां बैठानी चाहिए। कौन मानता है नियम कानून मैडम, सबको पेपर लगता है। पेपर निकाल कर मैं हवा करने लगी। अंदर पसीने की धारें बह रही थीं। मुझे लगा पाँच मिनट बस नहीं चली तो मैं बेहोश हो जाऊंगी। ड्राइवर ने नई फिल्मों का कैसेट लगा दिया जो कर्कश आवाज़ पैदा कर रहा था। उसने दो तीन बार सीटी बजाई, तब उसने पाँच सात हॉर्न बजाए और गाड़ी स्टार्ट की। गाड़ी चलने से जान में जान आई, पर हम एक दूसरे से ऐसे सटे बैठे थे कि धचका लगते ही परस्पर टकरा जाते, आगे पीछे गिर जाते। ऐसी कष्टप्रद यात्रा, पूरा पैसा दो फिर भी आराम नहीं। कोई इनकी मनमानियों को रोकता भी तो नहीं है। पहले पता होता तो भैया से कहलवा देती। चलो देखते चलो, सही सलामत घर पहुंच गए तो समझ लेना आज का दिन अच्छा था।
सवारियों की अब और ऊंची आवाज़ें, गुटखे की तीखी गंध और उस सबसे ऊपर अश्लील गीतों का तेज स्वर, सब कुछ झेलते हुए, हिचकोले खाते हुए हम जा रहे थे। मोड़ पर या ओवरटेक करते हुए वो बस को इस तरह काटता कि प्राण मुंह को आ जाते, जैसे बस ना हो कोई खिलौना हो जिसे वो जैसे चाहे वैसे घुमा रहा था। सवारियों के मुंह से निकलती चीखों की उसे परवाह ही नहीं थी। शाम के छः बजने वाले थे। धूप न होकर भी धूप का असर था। भीषण गर्मी, पता नहीं पारा कितनी डिग्री रहा होगा। ड्राइवर ने एक जगह बस रोकी। मैंने देखा सिंदूरी रंग के आसमान पर श्यामल रंग की उतरती संध्या को। उसने अगरबत्ती जलाई, सामने लगी तस्वीर की आरती उतारी, बोनेट के चार फेरे लगाए और हाथ जोड़कर आंखें मूंद कर होठों ही होठों में कुछ मंत्र या आरती का उच्चारण किया और उसके बाद उसने फिल्मों के गीतों की जगह भजन का कैसेट लगा दिया। हम दोनों उसकी इस भक्ति भावना से प्रभावित हो उठी कि तभी उसने कहा, ए मैडम, पाँव पीछे खिसकाइए। क्षण भर पहले का भक्तिभाव कहीं भी नहीं था, बल्कि था तो गंवारपन से भरा स्वर। कहाँ रखें पाँव, सुन्न हो गए हैं। हम लोगों को झूठ बोलकर बैठाया था कि सीट खाली है, एक सीट पर दो दो सवारी। आपको तो ये भी मिल गई, दूसरे लोग तो खड़े खड़े जा रहे हैं। वो उतनी ही रूखी आवाज़ में तिरस्कार के साथ बोला, सचमुच इसे देश का दुर्भाग्य ही कहा जाएगा कि सभाओं आयोजनों पर करोड़ों रुपए बहा दिए जाते हैं, लेकिन लोगों की ज़रूरत और सुविधा की चीज़ें कभी नहीं बढ़ती। पैसा देकर भी अपमान, कष्ट और प्राणों की असुरक्षा। बहस मत करो, मेरे मित्र ने मेरे कान में कहा। मैडम, आपकी समझ में क्यों नहीं आता है? क्या समझ में नहीं आता? यही कि बोनेट से पाँव टच नहीं होना चाहिए। आपने देखा नहीं, हम इसकी पूजा करते हैं। कहाँ टच हुए पाँव? और सुनो, सामने निगाह रखो, समझे? मैंने उसे तेज़ सख्त आवाज़ में डांटते हुए कहा। ज़्यादा ही कष्ट हो रहा है बैठने में तो वहाँ जाकर खड़े हो जाइए। वैसे भी ये सीट आप जैसे लोगों के लिए नहीं है, स्टाफ का आदमी बैठता है या वीआईपी। वो लगातार बहस करने, अपमानित करने तथा मजाक बनाने की मुद्रा में था। वो जानता था कि चलती गाड़ी में सवारी से कुछ भी कहा जा सकता है। दो महिलाएं, वो भी अकेली, रात का समय, क्या कर लेंगी। मैं भरसक प्रयास कर रही थी कि पाँवों को समेट कर रखूं, पर पाँव धचके के कारण ऊपर नीचे हो जाते, कभी हमारा धड़ तक नीचे तक झूल जाता। उमस, गर्म हवा, ऊपर से ड्राइवर की बदतमीज़ी। मैं इस तरह की ऊटपटांग भाषा, तेवर तथा अपमान सहन करने की आदी नहीं थी। विदिशा जिले में आती है।
सुनो, इस बार अगर ये बदतमीज़ी करे तो इसे बता ही देना। ठीक है। ड्राइवर कनखियों से बार बार हमारी तरफ देख रहा था। हमारी बातों की ओर उसके कान लगे थे और तेज़ स्पीड में गाड़ी चला रहा था। मेरे दिल की धड़कन बढ़ी जा रही थी। बीच बीच में ट्रक उल्टे पड़े थे या कांच बिखरे पड़े थे या कार के परखच्चे उड़े थे। एक्सीडेंट ऐसे ही तो होते हैं। इन लोगों को सवारियों की जान की क्या कीमत। पैसा वसूलना इनका धंधा है। ना सीट ना सुविधाएं। सवारियों के साथ बदसलूकी करने का जैसे इन्हें अधिकार मिला हुआ है। हम दोनों को हैरान, परेशान, चिंतित तथा कष्ट में देखकर मुस्कुरा रहा था, गा रहा था। मैंने प्रार्थना की कि सुरक्षित घर पहुंच जाऊं। उसने फिर जोर से कहा, मैडम आप अपना बैग उधर रख लीजिए। कहाँ रख लूँ? कहीं भी, पर यहाँ नहीं, समझिए आप। तुम्हारी ये बस कहाँ तक जाती है? विदिशा तक। विदिशा में मजिस्ट्रेट आर एस शर्मा को जानते हो? हाँ, क्यों नहीं जानता, उन्हें कौन नहीं जानता। बड़े मजिस्ट्रेट साहब हैं, उनके बंगले पर कोई नहीं जा सकता। कैसे हैं वे? बहुत सख्त और ईमानदार हैं। पर आप क्यों पूछ रही हैं? क्योंकि मैं उनकी बहन हूँ। बहन? मजिस्ट्रेट साहब की बहन हैं आप? बहन हैं? उसकी आवाज़ एकाएक बदल गई, लगभग घिघी बंध गई। बात करने का लहजा बदल गया। उसने गाड़ी की स्पीड नियंत्रित की, हाथों का संचालन जिनसे वो स्टीयरिंग को खिलौने की तरह घुमा रहा था उनको नियंत्रित किया। उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगीं। अरे राकेश, ओ राकेश, उसने वहीं से आवाज़ लगाई। सुन ओए सुन तो। कंडक्टर ने मेरे आसपास रखा सारा सामान हटाया। मेरे बैग को उसने करीने से जमा दिया। मैडम आप आराम से बैठ जाइए, पाँव पसार लीजिए, वो एकदम गिड़गिड़ाते हुए बोला। मैं इधर की सीट आपके लिए खाली करवा देता हूँ। नहीं, सीट खाली करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जानती हूँ भैया का नाम अच्छे अच्छों के होश ठिकाने लगा देता है। उनके सख्त अनुशासन और ईमानदारी के कारण कोई भी व्यक्ति उनसे बात करने से घबराता है। अब उनको पता चलेगा कि बस में कितनी सवारियां थीं, सवारियों के साथ कैसा सलूक किया जाता है, कैसे भेड़ बकरियों की तरह उन्हें ठूंसा जाता है, इन लोगों की भाषा और हरकतें किस तरह सवारियों को मानसिक यातना पहुंचाती हैं। हर पल अपने प्राणों की चिंता तथा भय में डूबे यात्री ड्राइवर का मुंह देखते रहते हैं। सोच सोच कर ड्राइवर का चेहरा उतरता जा रहा था। मालिक को क्या जवाब देगा? बस का परमिट मजिस्ट्रेट ने कैंसिल कर दिया तो पेनल्टी भरनी पड़ेगी सो अलग। मालिक मुझे तो मार ही डालेगा। नौकरी से निकल गया तो फिर क्या खाएगा और क्या खिलाएगा परिवार वालों को। उसे सामने की सड़क कुछ कुछ गोल नज़र आ रही थी या आड़ी तिरछी। डर के मारे कहीं गाड़ी न टकरा दे।
मैडम, आपने शुरू में बता दिया होता तो हम आप लोगों के लिए खाली सीट रखते। मजिस्ट्रेट साहब का चपरासी आकर बता जाता है। मेम साहब और जज साहब जब विदिशा से इंदौर जाते हैं तो हम उनकी सीट रिज़र्व रखते हैं। कोई बात नहीं। आप इंदौर काम से आई थी? हाँ। मुझे उससे बात करने का क्या उसकी तरफ देखने तक की इच्छा नहीं हो रही थी। मन वितृष्णा से भर उठा। आम आदमी की कीमत क्या सिर्फ वोट देने के लिए होती है? मैडम, जब कभी आना जाना हो तो आप फ़ोन भर कर दिया करें। मैं आश्चर्य तथा क्षोभ से उसका चेहरा देखने लगी। इंसान कितनी जल्दी अपना रंग बदलता है। उसे शर्म या आत्मग्लानि भी नहीं होती कि क्षण भर पहले वो कैसी हरकतें कर रहा था। अगले बस स्टॉप पर बस के रुकते ही वो दौड़ कर नीचे गया और पानी लेकर आ गया। मैडम पानी, चाय पिएंगी या कोल्ड ड्रिंक्स? कुछ भी नहीं। प्यास लगने के बावजूद मैंने मना कर दिया। कुछ तो ले लीजिए मैडम, स्पेशल चाय बन जाएगी। हम दोनों बस से उतरकर सामने की दुकान पर गईं ताकि वहाँ से घर पर फ़ोन कर सकें। प्लीज़ मैडम, उसने नोट निकाल कर कहा। नहीं, मैंने सख्ती से कहा, पैसे मैं ही दूंगी। सुनो, दो कुर्सियाँ डाल दो, स्पेशल चाय बनाकर लाना। फिर वो हमारी तरफ मुखातिब होकर कहने लगा, चाय के साथ कुछ लेंगी? नहीं, कुछ नहीं। चाय तो ले लो, वरना वो डर के मारे मर जाएगा, मित्र ने कहा। बीस मिनट पहले देखा था। वो स्वयं चाय लेकर आया, दो प्लेटों में बिस्किट, मंगोड़े और मीठा रख दिया। बस स्टॉप पर बस ज़्यादा देर नहीं रुकती थी, लेकिन उसे इस बात की या शेष सवारियों की तकलीफ़ की चिंता कहाँ थी। मैडम, आप लोग तो आराम से चाय पीजिए, कोई जल्दी नहीं है, उसने घिघियाती आवाज़ में कहा। मैंने देखा, हम दोनों के बैठने के बाद ही वो सीट पर बैठा। पुराने फिल्मी गीतों का कैसेट अब धीमी आवाज़ में बज रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर कई तरह के रंग आ जा रहे थे। चिंता की रेखाएं रात की तरह सघन होती जा रही थीं। दरअसल मैडम, छुट्टियां लगने वाली हैं, इसलिए सवारियों का लोड बढ़ गया है। हर बस भरी हुई जा रही है। मैंने कोई उत्तर नहीं दिया। मैं बेहद थका हुआ महसूस कर रही थी। साढ़े नौ के बाद भी हवाओं में लू की तीव्रता थी। पूरा बदन उन गर्म हवाओं से जल रहा था। मैडम, फिर कभी इंदौर आइएगा। फ़िलहाल तो कोई प्रोग्राम नहीं है। आप कहाँ रहती हैं? भोपाल में। तो कभी विदिशा आएँ। वो मेरा मन ले रहा था कि मैं निकट भविष्य में विदिशा जाने वाली तो नहीं हूँ, और जाऊँगी भी तो कब? विदिशा तो अक्सर ही आना जाना बना रहता है। मेरा जवाब सुनकर वो और भी ज़्यादा बेचैन हो उठा। मैडम, साहब का तो बड़ा नाम है, बड़े सज्जन व्यक्ति हैं, सभी लोग उनकी इज्ज़त करते हैं, किसी की हिम्मत नहीं पड़ती कि उनके बंगले पर कोई जा सके। हम्म, मैं ऊबने लगी थी और चाहती थी कि वो मुंह बंद रखे। मेरा एक एक पल मुश्किल से कट रहा था। बार बार बेटी का चेहरा सामने आ जाता।
मैडम, साहब आपकी बात मानते होंगे? मैं चुप रही। कभी ज़रूरत पड़ी तो आपके पास ही आएंगे, आपकी कृपा होगी तो। वो निरीह कुत्ते की तरह दुम हिलाने के अंदाज में चापलूसी करने लगा। भोपाल पहुंचते पहुंचते साढ़े दस बज चुके थे। मैडम, मैं आप लोगों को घर तक छोड़ देता हूँ। नहीं, हम लोग चले जाएंगे। वो भाग कर गया और ऑटो ले आया। हम दोनों का सामान रखा और दीनहीन प्राणियों की तरह मुद्रा बनाकर सामने खड़ा हो गया। उसका दुबला पतला शरीर इस समय झुका हुआ था। उसने हाथ जोड़े और बोला, मैडम मुझे माफ़ कर दीजिए, जो भूल हो गई उसके लिए माफ़ी दे दीजिए, पर पर क्या? पर मेरी शिकायत मत करिए। मजिस्ट्रेट साहब ने अब तक कई बसों का परमिट कैंसिल कर दिया है। मेरा मालिक तो मुझे मार ही डालेगा। ये पहले सोचना था। और तुम्हें ये अधिकार किसने दिया कि तुम सवारियों के साथ बदतमीज़ी करो, अपना रुतबा दिखाओ? गाड़ी चलाते वक्त तुम जिस तरह की हरकतें कर रहे थे उससे एक्सीडेंट हो सकता था। तुम्हें किसी के जान की परवाह है या नहीं? वो गर्दन झुकाए चुपचाप मेरी बातें सुनता रहा। उसकी आंखों में नौकरी से हटाए जाने का डर उतर आया था। मैडम, फिर कभी ऐसा नहीं होगा, उसने रुआंसी आवाज़ में कहा। उसने ये जान कर कि मैं तो जज साहब की बहन हूँ, अपना लहजा व्यवहार बदल लिया था, पर आम लोगों के साथ क्या वो कभी बदलता होगा? सारी दुनिया में पावर का गेम ही क्यों चलता है? बिना पावर के लोग क्यों नहीं सही रास्ते पर चलते हैं? क्यों नहीं जीवन को जीवन समझते हैं? कब पैदा होगी ये समझ? ऊपर से लेकर नीचे तक पावर गेम में संलिप्त लोग और उसका आनंद उठाते लोग भूल जाते हैं कि नदी की अपेक्षा नाले में जल्दी उफान आता है। छोटे छोटे लोग और छोटी छोटी शक्तियों का तंत्रजाल। मेरी मित्र नाराज़ होकर बोले जा रही थी। मैंने देखा ड्राइवर की निगाह मेरे हाथों में थमे पेपर पर थी, जिस पर मैंने बस का नंबर नोट किया हुआ था। मैडम, मजिस्ट्रेट साहब से शेष शब्द वो पी गया। जितनी तेज़ी से ऐसे लोग उछलते हैं, उतनी ही तेज़ी से गिरते भी हैं। मैंने ऑटो में कदम रखना चाहा तो सामने आकर खड़ा हो गया। कंडक्टर को इशारों में कुछ कहा। मैडम, उन दोनों के मुंह से सहसा निकला, चलो। ऑटो स्टार्ट होने के बाद भी वे दोनों उदास तथा हताश निगाहों से देख रहे थे। थोड़ी दूर निकलने के बाद हम दोनों ने गर्दन बाहर निकाल कर देखा। वे दोनों अब भी हतप्रभ से जाते हुए ऑटो को ही देख रहे थे। अभी आप सुन रहे थे आम व्यक्तियों की समस्याओं से रूबरू कराती हुई कहानी, जिसको लिखा था उर्मिला शिरीष जी ने। आम नागरिकों जिनके पास कोई पद या पावर नहीं है, उनके साथ कैसा व्यवहार किया जाता है, इस कहानी में स्पष्टता बताया है, जो कि पूरी तरह सच है। आशा है कहानी आपको पसंद आई होगी। कल फिर मिलेंगे। आपका समय शुभ हो।